हाथी और चूहा की कहानी एक राज्य में एक राजा का शासन था हर सप्ता पूरी शानों शौकत से नगर में उसका जुलूस निकला करता था जहां प्रजा उसके दर्शन किया करती थी एक दिन एक ननहा चूहा उसी राजमार्ग के किनारी किनारी कहीं जा रहा था मार्ग से राजा का भव्य जुलूस निकला, जिसे देखने लोगों की भीर लगने लगी, राजा अपने पूरे दल बल के साथ था, उसके सैने कुसे घीरे हुए थे, कई मंत्री और अनुचर उसके पीछे थे, वो एक विशाल शाही हाथी पर सवार था, हाथी शाही था, इस उमडी भीर राजा के साथ, साथ उसके शाही हाथी की भी प्रशनसा कर रही थी, ये सुनकर घमंडी चूही को बहुत बुरा लगा, वो हाथी को गौर से देखने लगा, फिर सोचने लगा इसमें ऐसी क्या खास बात है, जो मुझ में नहीं, मैं भी उस जैसा ही हूँ, मेरे चोटी आँखों के कारण या जूरीदार चमडी के कारण, इस कारण, एक बार तुम लोग मुझे देख लो, उस हाथी को भूल जाओगे, मैं हाथी से ज्यादा महान हूँ, चूहा ये सब सोची रहा था कि शाही बिल्ली की नजर उस पर पढ़ गई और उसकी लार टपक ग जूलुस छोड़ वो उसकी ओर लपकी, फिर क्या था, चूहा अपनी सारी महानता भूल कर दूम दबा कर भागा, भागते भागते वह हाथी के सामने आ गया, आगे बढ़ते हाथी ने उस पिद्दी से चूही को देखा तक नहीं और अपना विशाल पैर उठा लिया, चू वहा पूरी जान लगाकर वहां से भागा और राजमार्ग के किनारे स्थितिक छेद में घुस गया, उसका सारा घमंड उतर चुका था, उसे समझा चुका था कि वो इतना भी श्रेष्ट और महान नहीं, सीख, किसी से मात्र रूप रंग की समानता हमें महान नहीं बनाती, म महान हमारी गून और कारिय बनाते हैं